और कौन से दिन का स्राद्ध करने से क्या प्राप्त होता है एक वारे सुन लो फिर मैं आपको भागवजी की कथा की तरफ लेके चलोगा रादे रादे कौन से तिती में कौन सा दान करने से कौन सी बस्तू की प्राती होती है वह आप सुन लेंगे तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा पूर्वान पूर्णम आस्याम चपूर्वं पूर्णम समश्मति प्रद्धनल आवाय लब्धम चांस्यान अश्यति बहुत जहां से सुन दीजे क्या का गया है जो लोग पित्रगणों के लिए इस्राद करते हैं दान करते हैं उन्हें निश्द रुप से स्वरगी प्रात नामाज पूर्द होतं hep 16 कोई संसे वाली बात नहीं है जो एसा नहीं करते हैं पुन ऐब एत्रीक यहोनी में कीडे मकोड़ों की यहोनी में जाना पर्दधा है जो पूर्मा को सराद करने वाले हैं पूर्ण परव का फल्परत होता है Having a problem एंविक शेंद ते हैं पर्व की तिथिय जो सदने में पूर्व को स्दाद करते हैं उन्हें पर्व की तिथियों में के गए सद्रक्रम का दतकाल भल प्राप्त हो जाता है तो पूर्व का जू सद्राद जो कल निकल गया वह इतना बड़ा विशेश था तो कल भी यहां पर स्राद कर्म हुआ है गीता पाठ हुआ है स्री गरुन पुरान में स्राद में गीता पाठ की भारी महिमा का बढ़नी है तो ये पूर्ण मा की तिथी की महिमा है उसकी प्रग्या, पुष्टी, स्मृती, मेधा, पुत्र, प्राती, एश्वर की ब्रद्धी ये सब चीजें होती हैं जो पूर्ण मा को स्राद करते है मैं इस तरह की कथा आपको भोड़ रहा हूँ कि सोले दिन एक भी दिन बिना स्राद के आप नहीं रहेंगे बस सर्थ ये है कि पंडाल में बैटके सोई मत जाक के कथा सुनिये नहीं तो साबदानी हटी, दुरगट ना गटी मुझे नीन नहीं आती, क्योंकि मैं भूखा रहता हूँ और आप बैटे ही सो जाते हैं कि भूख चखा चखा पीके बैटे हैं सोई मत जो पृत्पदा को स्राद करते हैं देखेए क्या अदुवत बात कहीं गई हैं उनका धन च्छें नहीं होता उनके धन में लूट मार नहीं होती, उनका धन लोगख खा नहीं सकते ये पृत्पदा जो आठ का दिन है, स्राद वाला दिना वो कितने भाग्य साली हैं जनकी तरफ से आज का स्राद समर्पत हुआ है आज प्रत्पदा का स्राद यानी सोले दिन का आज दूसरा आज स्राद दराए इसलिए तो मैं कहता हूं कि स्राद हमें अपना विश्वास रखिए कितना प्यारा इस लोक है अगे के लिए ध्यान रखिए जो सोले स्रादों में पड़वा का प्रत्पदा का स्राद करेगा उसके धन का नास नहीं होगा धन नास मतलब जानते हैं धन सराव पर जुगा पर कोकर्वों पर खोटी जगे पर खर्च नहीं होगा ये भगवान गरुण देव की आवाज भगवान गरुण देव स्रोता भगवान नाराण देव की आवाज है इधर बायू देवता भी इस कथा को अधुट ढ़ंक से तरीके से सुना लेए ये वाईू पुरान इसलिए है जो भी ब्राम्वनों को जिमाय जाता है अगनी और वाईू देव ही तो पित्रों के पास तक पहुंचाते हैं ये काम ये पित्रों के पास तक पहुँचाने का कारे उनका है क्या सुन्दरबाद के है उनके धन का नास नहीं होता उनका धन गल्थ रास्ते पर खर्च नहीं होता जो अपने पुर्वजों के लिए प्रत्मदा को स्राद्य करते है दश नंबर का श्लोक है और अध्यान नंबर है 19 बायू पुराणा आप अ बोलती है क्योंकि हमारे इस कथा को बिद्वान लोग भी सुनते हैं और व्यास फीट से प्रमान कहीं बात होने को अगली बात कहीं गई है जो लोग दुतिया को स्राद्य करते हैं पूर्णमा और प्रत्मदा का सुनाते हैं दुतिया को स्राद्य करने पर व्यक्ति मनश्यो तो यहां को रियाद विपदा दी पतिर भवेत जो अपने बच्चे आपकी सरकारी नोकरी या प्राइवेट सेक्टर में आपके बच्चे हैं उनकी पोष्ट उपर बड़े उनकी तरक्यों उनका पैकेज बड़े कंपनी में भी उचे होदे पर जाएं इसमें मेरा कोई स्वा नदेना भई अपना तो भई कोई स्वार्त नहीं है कि सब चीजह आपके लिए कितना अधबत लिखाएं दुतिया का स्राद जिनके द्वारा होता है, उनके बच्चे प्रजा में राजा की तरह रहते हैं, यानि जहां रहते हैं, वहां वो प्रम्क होते हैं, स्राद आप कर रहे हैं, संतुष्टी पूरवजों को हो रही है, और तरक की आपकी आउलाद की हो रही है भईया, कितने फ यहां से भी जादा भीड ब्राह्मनों की व्रंदावन में हमारा गुर्कुल का तो एक भी बच्चा आया ही नहीं है सब गुर्कुल में है और चकाचक रसोई सुद्ध देसी घी की रसोई घी दू दही से निर्मित रसोई आनन्द तो दुनिया में बहुत जगे होंगे लेकिन गौतीर तुलसी तबबन गौसाला में कुछ ज़्यादा बिसे सही आनन्द है छोटी छोटी सहुग रासियां लेकर के और आपके द्वारा इतने अधुत काम करा दिये जाते हैं क्यों इसलिए क्यों घी खरीदना नहीं पड़ता दूद खरीदना नहीं पड़ता दई खरीदना नहीं पड़ता सबजी में आलू खरीदने नहीं पड़ते को माता की जमीन में इतना आलू हो जाता है कि पूरा साल भर तक भंडारा चलता रहता है इसलिए थोड़ा कम पैसे में उसका इबरे जा जाता है चलते रहते हैं भंडारे तो ये दुतिया भी मुझे बड़ी अच्छी लगी है दुतिया कल है तो दुतिया के स्राध्ध को मैं तो कहूंगा भले ही तुमारे यां कोई स्राध नहीं पड़ रहा है दुतिया के स्राध्ध की बुकिंग आज से ही आप करा दे खाली स्राद्ध 1100 रुपए का छोटा सा सायोग है उसमें तरपन गीता पांट सम मिला करके देवाउतियों के साथ सब 200 रुपया यदि आपसे विवस्ता बनती है तो 200 रुपया नहीं तो खाली ब्राह्मन भोजन जन दक्षणा के साथ सर्फ 1100 रुपए का सायोग दुतिया याम्त यांकोर याद दिपदादी पतिर भवेत इससे बैक्ती एक अधिपती बनता है जिस जगे पर भी रहता है वहाँ उसका होदा रहता है प्रमुख बन करके वहाँ रहता है यह महिमा दुतिया के स्राद्ध की है इस सगरे इस राद आएंगे यह आप बस कागज में लिख लेना और जिस दिन की तिती आपको ज़्यादा मलूप लगे और उस दिन आपको तो मेरे लिए तालिया बजानी चाहिए इसलिए तुम्हें जो जानकारी नहीं है और आप से अच्छे-च्छे काम कराई जाए क्वें थे जैन के कौन सव स्राध्ध कोन सी तथी में राद करने से कौउन सा फल कौनसा पुनिय पराप्त होता है कि यह वात नंवेदित की जा रही है कि दो तया की बता अपनी उसमें वरार्थ ना तृति या तुम सस्टुगनी पाँपणाς नहीं ये भी बड़ा अद्वत है तृतिया के स्राध्ध के लिए भी बड़ी अच्छी बात कहीं गई है क्या कहा गया तृतिया के लिए कहा गया है कि तृतिया के स्राध्ध का पल क्या है इसे सत्रों का नास हो जाता है कि सत्रों का नास करने वाली यह थे थी आपको लगता है हमारे लिए दुश्मन बड़े हैं पड़ोसी परिशान करता है कोई धिकत है दुश्मनी बड़ी है बेर भाब ज्यादा हो रहा है झाल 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 पाया की दीवानों सुने लो ठिक दिन ऐसा आएगा पाया की दीवानों सुने लो ठिक दिन ऐसा आएगा बोलो रा, बोलो रा, बोलो रा बोलो रा, बोलो रा हुआ डोलो, जो फोलो रा क्यों करेता तू मीरा मेरी ये तक तू मीरा मतार देगी जू पिंजने में खसा दुआ है नहीं सेचा में निसान देगी जगी काहिला तो देने का है अन्ते में घोबी जला चली देनो औरे कोई रा जारा तो जाओ बजी जो बोलो रा बोलो रा बोलो रा बोलो रा कई पर जाओ कर दो जाओ कर दो कर दो कर दो कर दो जिने जिने ने यहे बहुती लूते बहुतो माला पाले हुए जाती दोलते के बहुती लूते बहुतो माला पाले हुए पहे दोलते के बहुती पुजादी आखिर बहुत तक कामे हुए जाती सोदे पाले सुदे लो जाती सोदे बालो सुदे लो पात सुदाओ खरी करी ले दोरे कोई राप का प्यारा सोदे जाओ खरी करी बोलो बोलो राप बोलो राप बोलो राप कर दो कर दो बुद्या को तो कभी तक पगले अपनी कहनाएगा दुद्या को तो कभी तक पगले अपनी तो कहनाएगा तीसरे को तो भूल गया है अस्तिसवई बच्चताईगा दुद्या को तो भूल गया है अस्तिसवई बच्चताईगा दो देने का यई चबने के लाएगा दुद्या को तो भूल गया है अस्तिसवई बच्चताईगा गली ताफ़ के धीरे हो तै दिखिराओ गली गली देनो हरे कोई रात प्यारा तो भूल बच्चाओ गली गली बोलो रार, बोलो रार.. इसमें जा रही आ वात दी बोली गदा धरनात भगवान की श्री हनमन्त भुलबन्त महाराजी परम कल्याणी गोमदगी नमपार्वती पताई हैरे हैरे महारे आपकी बेटियां बार रहते हैं होश्टलों में रहते हैं बार पढ़ने के लिए गई है तो मैं यहां से बड़ा नेविदन करूँगा बेटियों की कन्या के लिए रक्षा के लिए आपके बच्चों की रक्षा के लिए आपकी स्वेम की रक्षा के लिए एक बड़ा अधुत स्राद्द है भले ही उस दिन कोई तिती नहीं पड़ी है तो भी स्राद्ध होना चाहिए और वो स्राद्ध है तर्थिया का स्राद्ध जैसे दुश्मन परास्त होता मेरी बड़ी स्राद्ध है इस स्राद्ध के प्रति यह हमारे लिए सुरक्षा कबच का काम करता है दुश्मन की प्रहार करने वाले की एक भी न चले कितना बड़ा प्रभाव इस तर्थिया तिथी का है कोई भी स्राद घर में नहीं है तो भी अपने परिवार की सुरक्षा के लिए कम से कम एक ब्राम्मण को भोजन कराई इस लोग बोड़ रहा हूँ वरार्थिनाम तर्थिया तु सस्त्रुगनी पापनाश नी तर्थिया का स्राद पापों का तो नास करता ही है लेकि सस्त्रुओं की भावना का भी नास कर देता है इतनी बड़ी में मैं उसके बाद में चतुर्थी चतुर्थी को स्राद करने से मान एस्वरे की प्राप्ति होती है ऐसा बर्डन किया है पंचमी और चौथ चौथ होती है पंचमी एस्वर को प्राप्त करा देती है और जो चौथ है यह चौथ ब्यक्ति की जो कम्योरी है अब क्या आप म्योरी करो बर्डन करों कुछ बात ऐसी है बोलने में हमत नहीं पढ़ दिया फिर भी बोलना पढ़ दा जैसे वेकर कुकरमी हो गया गल्ट रास्ते पर चला गया बहुत उसका उपाय किया जाता है सराब की आदत पढ़ गई है कुकरमों की आदत उसे पढ़ गई है छोड़ना चाहता है लेकिन पर भी छूपता नहीं है तो ऐसे उसके अंदर जो दोश आ गए है उन दोसों की निब्रती के लिए चोथ का सराब दे चतुर्थी का सराब दे कल मैंने बोला ही था रात्री को आपको जो सराब की महमें आप सुनेंगे तो एक भी दिन ऐसा नहीं है जो सराब छोड़ने के लाइगे और हमारे गृंतों में भगवान व्यास ने बड़ी विस्तार पूरों के बातें कहीं है जिन लोगों के पास कमजोरी है कमजोरी सरीर से दुरूबल नहीं कमजोरी का मतलब है को उसके अंदर ऐसे दोस चल कर कर आ गए है वो छोड़ना चाहता है छूड़ता नहीं है चोथ का चतुर्थ्याम कुरते स्राध्धम सत्तो चद्रान पस्चंती उसको अपनी कमजोरीयों का एसास ही नहीं होगा और उन गल्तियों से वो मुक्ती भी प्रात्त कर लेगा चोथ का स्राध्देस है पंचम्याम भई प्रकुर्वाना प्राप्नोती महतीम स्रियम पंचमी का स्राध करने से मैंने पुर में भी बोला है घोर गरीवी का नास होता है जैसे सात्मोकी रुद्राक्ष घोर गरीवी को समात करता है स्राध पक्ष में पंचमी का जो स्राध है वो घोर गरीबी का नास करता दर दरता को समात करता है घर में धन टिकता नहीं है ब्यापार चलने ही रहा है साथ कुछ फैल हो रहा है कुछ अब बन भी नहीं रहा है अब क्या करें तो इसके लिए नौट कर लें कलम से कागज पर लिख लें और लाल पटी पर जो माता है बैटी है वो हरी पटी पर बैट जाए इदर आ जाई ये ऐसे आ जाई मेरी नाख के सीध से दर आ जा मेरी नाख नहीं पत जाए आज दर आ जा ठीक है अब टीक है कोई आपके सामने बैठने से कोई नाख थोड़े ही पकेगी मैंने तो इसलिए बोल दिया नाख पकने के लिए कि आपको लगे कहीं महाराज की नाख पकी न जाए इसलिए आगे से हमें दर बैठे है बोलिए इसरी गदान धरनाथ भगवान की जए बच्चे पांडाल में काम कर रहे हैं बेटा चार वजे के बाद कर लेना अब तुम जो है इसको रहने दो रिंकु पिया साम को करा ले दो ठीक है? और काम करा लो बहुत काम है उतर रसुल पंचमी का स्राद्धारी स्रद्धाय इसके प्रति जब भी मेरे पास कुछ ऐसे लोग आते हैं के दें महराजी भी आपार चलने रहा है काम चलने रहा है को मेनत करते हैं प्रोग्रेस नहीं हो रही उतकर्स नहीं हो रहा तो मैं उन्हें कहता हूं कि जब स्राद्ध पक्च पितरपक सोले दिन आवे उस दिन ब्रामण को भूला करके ठीक समय पर मद्यान के समय में दक्षण की तरब मुख कराके उसका उसे भूजन कराएं और सुएत वस्त्र उसको दान में दें हुआ है निया वहां किली ओ भूजन के लिए वहां तिर का थोड़ा चिड़काव करते तिल का चिड़काव करके ब्रामणों को समय तो तो उसकी मेहीँ माज़ाता अपको पता एस पांडाल में हम क्यों बेढ़ते पांडाल में हम ब्रामनों को भोजन क्यों कराते 커피 यहीं तो हम ने इसमें पर लिया यह कई नएं दिल पड़े तरपन का जलका परुक्षण भी उस जमीन में होता ही रहता है ऐसी जगे पर ब्रामण को भोजन कराने से अनंत गुना फलप्रात्व होता है नहीं तो उनको दूसरी जगे भी तो जमा सकते हैं बहुत लंबा छोड़ा पंडल फिल्ड है लेकिन जब से हमें इस बात का पता लगा है तब से हमने ब्रामणों को कथा पंडल में ही भोजन कराया है नहीं तो पहले इनके लिए पंडल अलग लगता था जमाने के लिए मैंने 2022 में बायू पुरान की कथा हाँ 22 महीं कही थे 24 चल रहे हाँ 22 की बात है तो इसे ही गया जी में जब मैंने पहली बार इस ग्रंद के माध्यम से यह निवेदन किया कि जहां तिल का छिड़काब हुआ हो तिल का परुक्षन हुआ है जहां कुसा का पानी गिरा है ऐसी जगे पर ब्रामणों को जिमाने से उसका पुण्यवी अनंतुणा फलताई हो जाता है तो तब से लेकर के 22 और 23 और 24 ब्रामणों का भोजन कथा परसर में ही हो रहा है इसलिए यह जगे बहुत है और इधर भी तो बड़े बड़े पानडाल लगे है जहां आप भोजन करते हैं भोजन का पानडाल परसर मायक पर गया है तो आपके घर भी इवराहमण सराद में जीमने को आता है तो तिल का छिड़काब करें थोड़ा लोटे में कुसा डाल करके पानी का छिड़काब करें फिर वहां आसल लगाएं और दक्षन की तरफ ब्रामण को मुख कराके फिर आपको आप उन्हें भोजन कराईए और आने वाला साल देखिए आप यह बर्स आपके लिए कितना अद्भुद जाता है कितना बढ़िया जाता है इतना बड़ा आनंद हो जाएगा भीया यह ग्रंथों में लिखी गई बातें यह बड़ी गुड़गराई है तो पंचम्याम भई प्रकुरुबान प्राप्नोती महतीम स्रियम धरती पर वो लोग बड़ी धनवान होते हैं जिनके द्वाराँ पंचमी को स्राद्ध होता है ब्रामण भोजन होता है दो-तीन दिन बाद पंचमी आ रही है तो यह स्वभाग्य प्रात्य कर लेना अब बात रही छटमी की क्या चटमी के स्राद्ध की भी बहुत बड़ी महिमा का वड़न किया और कहा जो चटमी का जो स्राद्ध है आँ गया जो मनुष्य सश्टी तिथी को स्राद्ध करने पर देवताओं की पूजा करता है यह इन्हें इश्ट दर्सन तक यह पूण्ड उन्हें पूँचा देता है चटमी को विश्य सुरुप से देवताओं का बंदन पूजन करके ब्राम्बनों को जिमाए जाता है जो मनुष्य सब्तमी को स्राद करता है उसे स्रेष्ट यग्य करने का फलपरात होता है यह सब्तमी की इतनी वड़ी में मैं कुर्ते यस्त सब्तम्याम स्राद्धानी सत्तम नरा तो जो सब्तमी को ब्राम्बनों को भूजन कराबेगा उसे स्रेष्ट यग्य करने का पलपरात हो जाएगा अश्टमी को स्राद करने से संब्रद्धी बढ़ती है संपदा बढ़ती है पैसे में कमी नहीं आती उसमें ब्रद्धी होती है धन बढ़ता रहता है आप छोटा सा भी काम करने को जाते हैं वो छोटे ही बड़ा हो जाता है यह है अश्टमी की महिना बहुत लोगों को अश्टमी सिद्ध हो जाती है मुझे लगता है कि अश्टमी मुझे भी सिद्ध हो गई ये भगवान की कृपा से अपना उसमें कुछ भी नहीं है छोटा काम करने के लिए जाते हैं और वो बड़ा हो जाता है बरकत इतनी होती है दोसों के लिए बनाओ तो चार सो जीम जाते हैं आश्रम मेरी मेरी माने मुझे जन्म दिया मेरी माने का था बेटा तेरे जनम पर मुझे कोई कष्ट नहीं हुआ मैंने का मा तो इसका मतलब है में बड़ा पुन्मानू नहीं तो बच्चे को जनम देते समय मैं अपनी कोई बढ़ाई नहीं कर रहा हूँ मैं अपनी मां के बोल बोल रहा हूँ नहीं तो बच्चे को जनम देते समय भारी कश्ट होता है बहुत दिक्कत बहुत परिसानी होती है लाखों लाखों बिच्छू डंक मारें इतनी वेदना इतनी दिकत इतनी परिसानी होती है हम भाग गसाली है यदि हमसे किसी को कष्ट नहीं है चाहे माता पिता हो चाहे समा जो चाहे आप भक्त लोग हो चाहे और भी कोई हो हमारा भागे तो इसी में है कि हमसे किसी को कष्ट नहीं होना चाहिए किसी भी प्रकार का तकलीफ नहीं होनी चाहिए किसी भी प्रकार की तो जो अश्टमी है वो बड़ी विशेश है बहुत लोग तो मात आएं बेटियां तो अश्टमी का वरत करती हैं पुरस लोग भी अश्टमी करते हैं दुर्गा की अश्टमी, सुम्मार को अश्टमी पढ़ जाए, वो अश्टमी बहुत कहने के लाएक है, बुद्वार को अश्टमी पढ़ जाए, बहुत बिशेश है, राइवार को सब्तमी पढ़ जाए, उसकी बड़ी महिमा है, तो सुम्मार को अश्टमी और बुद्वार क यह दोनों ही अपने आं में बड़ी विसेश हैं तो वरडन किया गया अधुत बाते कही गई आह 150 पोर जो पुक्रत करते है उन् हर प्रकार की सम्रुदी प्रत्रु वाणिये नवमी एंदन जो घरों में सराद होता है उस घर के स्तरियां लडाए नहीं लड़ती, जगडा नहीं करती, कभी पती से यद्ध नहीं करती, पुरस लोग यदि हमें सुन पा रहे हो और तुमारी घरवाली यां लड़ाई करती हैं, तो नौमी का सराथ ऐसा है जा घर के जगड़े बंद हो जाएगा दो तीन बातें तो मुझे याद में हैं ही पिता पहले गए है माँबाद में गई है उसके लिए नौमी का सराथ थी कोई भी पड़े नारी वरग के लिए नवमी का सराथ बहुत अदोत है वायो पुराण में लिखा है कि घर की इस्त्रिया जिन से बन नहीं रही है जगड़ा हो रहा है पियर में जाकर के बैट गई है वो भले ही ऐसा नहीं हुआ है लाख बात की बात यह है कि नवमी का सराथ करने से घर की नारी रूट कर घर छोड़ करके नहीं जाती यह बहुत बड़ी महिमा है नवमी के साथ आपके घर में भी बहुओं का रुतवा जादा है मानती नहीं है जगड़ा करती है कला करती है लड़ाई करती है तो तुमारा बेटा तो बहु के सामने भींगी बिलया की तरह बिल्ली की तरह बेटा रहता है तो भगवान की कृपासे ये सब चीजें जो लिखी है कहीं न कहीं से गुडगराई है ये लाबतारी है तो उसमें ऐसा खरजा भी क्या होता है एक ब्रह्मन कोई तो जिमान है तो ये नौमी के स्राद्दकी नवमी के स्राद्दकी बहुत बड़ी महिमा है इसमें ये वर्डन किया गया नवम्यं स्राद्दम नवम्यं कुरवान एस्वर्यम कांच़ता स्रीम इस्वर्यम जगडा नहीं करती ये इस्वर्य ब्रतार कुरवन्दश्मियां तो नरो वराम्य स्रीयायाम आपमे हाथ तत्वशाद दस्मी के स्राद की भी बात कही दस्मी का स्राद करने पर ब्रमाणी और लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है ब्रमाणी की कृपा से बच्चे विद्वान और लक्ष्मी महिया की कृपा से बच्चे धनवान हो जाते हैं रिसमी के स्राद्धिकी में है, समझ में आ रहा है, है, भूखे हों तो भोजन कर लो, चल रहा है, है रसा ही चल रहा है, कथा सुन लो, अगली बात कहिए, कहिए एक अदसी का स्राद, एक अदसी का स्राद बैसे विसे रुप से उनके लिए होता है, जो घर से रूट के चले गए, आए नहीं जो बाबा वेरागी मांतना बन लिए, उनके लिए ग्यारिस का स्राद, एक अदसी को, चावल खाने में अपराद लगता है, तो सब को पता है न, एक अदसी के दिन चावल नहीं खाय जाता है, लेकिन इस राद्ध में ब्रहमणों को चावल की खीर खिलाने में एक परसेंट भी दोस नहीं लगता, यह बातें जानकारी में होनी चाहिए, यदि किसी ब्रहमण का वरत है, तो बिलकुल मत खिलाईए, यदि वह एक अदसी का वरत नहीं करता है और आप स्राद कर रहे हैं, तो स्राद्ध वाले दिन उने भोजन, श्वादिष्ट, मिश्टान, परगवान, जैसे देवताओं को अन्नका भोग लगाने का कोई दोस नहीं लगता, उसी प्रकार से श्राद्ध में एक अदसी के दिन ब्रामणों को पूड़ी और खीर जिमाने में, खिलाने में कोई दोस नहीं लगता, पुर्ण जरूर लगता है, दोस तो कोई नहीं लगता, उस दिन दो प्रकार के भोजन की बिवस्ता रखी है, यहां भी ऐसा ही होता है, बैसे हर एक अदसी को तुलसीवन आस्रम में भोजन नहीं बनता, हर एक अदसी को ग्यारस को भोजन नहीं बनता, वहां तो काम करने वाले सब और अपिस के लोग भी सब लोग वरत करते, ग्यारस के दिन अन्द पकता ही नहीं है तो खाएंगे कहां से, लेकिन स्राद्ध में गयाजी की धरती पर चकाचक फल्यार भी बनता है और चकाचक भोजन भी बनता है जिसका अवरत है वो फल्यार वाली चीज़ें लीजिए और जिसका अवरत नहीं है वो आहार वाली अन वाली चीज़ें क्योंकि एकादसी स्राद्ध में पड़ी है तो जिन लोगों का ग्यारस का बृत नहीं है एकादसी के दिन उन्हें अन्न खिलाने में इसी भी प्रकार का कोई अपराद नहीं लगता एक बार जेकर लगाए बुलुबां के बिहारी लाल की हमारे ब्रंदावन में भी ऐसे बहुत देवाले हैं एकादसी के दिन अन्न का भोग भगवान को तो दोस्त लगता ही कहा है अन्न का इस स्वर को नहीं है जगनात भगवान को इसलिए ग्यारस के दिन अन्न का भोग लगता है साथ बिहारी जी को भी लगता है तो बहुत आए तो में है फांके बीहर जी को लगते हैं रादरमण जी को रादा बल्लब जी को लगता है इन्हें 11 के दिन लेकिन इसका मतलब जहन भगवान को वह लगए तो आप भी चार फुलका लेना अरभ करदें आपके लिए नहीं है भगवान के लिए आप एकादसी का अवरत करते हैं यहाँ आपके एकादसी पड़े तो यहाँ भी करना कि नहीं कि महराजी ने तो कह दिया कि एकादसी को आप खा सकते हैं वो खा सकते हैं जो अवरत नहीं करते हैं जो वुरत करते हैं वो नहीं खा सकते हैं एक आदसी के दिन फलियार आहार जो भी है उसके अनंद गुणी महिमा है अब ग्यारस के स्राद्द की और क्या महिमा है एक आदसी को स्राद्द में दिया गया दान सर्बुत्तम होता है ऐसा करने वाला सभी वेदों को प्रात कर लेता है जिंदगी भर पूरे जीवन भर बेद पढ़ करके जतना पुन्य कमाई जाता है उतना पुन्य एकादसी के दिन स्राद्ध और दान करने से उतने फल्की प्राप्ति हो जाती है ऐसा भगवान वेद अभ्यास लेख रहा है इस लोग ओले देता हूँ क्या लिखा है एकादस्याम परम्दान एसोर्यम सततम तथा परमैश्वरी प्राप्त होता है और क्या है उन्हें बेदान शाइवापनी आश्याद बिप्राण समनिस तथा बिद्वानों को वेद दान में देने का फल जिन्दगी भर वेद पढ़कर पुण्य प्राप्त करने का फल ततकाल प्राप्त हो जाता है जो ग्यारस के दिन जो एकादसी के दिन ब्राम्दों को भोजन कराते है ये तो आप सब भूल जाएंगे टेली बिजन पर जितने भी मुझे लोग सुन पा रहें ये ततियां तुम भूल जाओगे हमें कह दीजे पूरे सोले दिन का दिन भर का भंडारा चले ग्यारहजार रुपे का सयोग है और एक बार का भोजन चले ग्यावन सो रुपे का सयोग है एक टाइम का भंडारा प्रशाद पांच जार एक सो रुपे का सयोग और पूरे दिन भर का है वो ग्यारहजार रुपे का सयोग है तो उसमें भी सब बर्डन है का सुबह दुपेर शाम जैसे पूजा का मेत्व है उसमें भोजन कराने की भी महेमा का बर्डन किया गया एक पाज एकरा लगाई है बुलबांके भी हारी लाल की यदि आपको लोड नहीं पड़ता है तो आसरम के सभी नमर चालू है ये पुन्या ये सवभागे कामाले गीता जी का पाठ और पितर भक्ष में बहुत आनंद की बात है बहुत और देखो जो भगवान कराता है पता नहीं कैसे प्रेणा दे देता है मैंने यहां से सुबह एनांस किया था कि एक पीतल की थाली उसमें ब्रामण भोजन करते रहें और मैंने एक छोटा से एनांस कर दिया आपने उसको सुना कुछ लोगों ने इसमें सहयूग भी किया लेकिन यहां से मैं अपने आवास तक पहुचा तो मुझे लगा कि मैंने एक यह थाली का एनांस क्यों किया पंच बरतनों का पंच बरतनों का क्यों नहीं किया अब थाली में तो दोने अच्छे नहीं लगेंगे तो फिर तो अब थाली में हो भे भोजन और यह फैंकने वाले गिलासों में पिया जावे पानी क्या बोलते हैं उसको डिस्पोजल कहते हैं हाँ बोले हम भी सुन ले बैटा थाली में इतनी सुन्दर पीतल की थाली और उसमें डिस्पोजल यह तो बात कोई बनी नहीं तो मन में बात आई कि यह तो पांच बरतन और पांच बरतन की भी सोच करके बात आई अरे महराज दुश्टर ब्रामण जिन बरतनों में भोजन करते थे वो तो सोने के पात्र होते थे तो ब्रामण उन पात्रों को अपने घर ले करके चले जाते तो क्यों नहीं सराद्धों में जन बरतनों में ब्रामण देवता भोजन करे वो अपने अपने पात्रों को अपने घर ले करके चला जाए गयाजी की धरती से आपको तो सच में मेरी व्यास पीड के लिए ताली बजानी चाहिए ये गदादर भगवान के द्वारा ही कोई ऐसी प्रेणा हुई तो मैंने ततकाल फोन किया जो लोग गए बरतन लेने के लिए मैंने का ऐसा ऐसा कर दो तो मैं याँ ब्रामणों को जब दक्षणा बाट रहा था तभी फोन आया का मारा स्री जी ये तु सब ऐसे ऐसे पढ़ रहा है देख लो लोड हो जाएगा मैंने का कि मेरा तो लोड इन भगतों ने लिया है क्या लोड हो जाएगा अभी एनाउंस करता हूँ सायो कितना देखो जतना आप कर देंगे वो ठीक है यदि कम पड़ेगा तो फिर मैं बोल दूँगा किसी सेट को नहीं तो इतना करना कि मुझे फोन नहीं करना पड़े क्योंकि अभी तक करना नहीं पड़ा है और आस्रम ये सब लोड जहल नहीं पाएगा क्योंकि समय निर्माण का खंब बहुत ज्यादा भारी ज्योड से इसलिए प्रते एक दिन कई लाखों रुपए का खर्चा गोसाला की दिरब से आस्रम की दिरब से होता है एक छोटा सा रुपए का है और आप करेंगे तो मुझे किसी को फोन करना ही नहीं करेंगा तो यह जतना आजा रहा है वो सब आप कर दीजेगा खुद कर लो अपनी सहली से करा लो छोटी सी रासी है वो जिनके पास में ज्यादा बड़ी आसी विवस्ता है वो पांच लोगों के लिए कर मैं तो यहाँ पर आयाई हूँ आप से कुछ अच्छा कराने के लिए आप से कुछ बढ़िया कराने से आपके पास रुपियां हैं लेकिन दोगे कहां करोगे कहां यह तो ऐसे ब्रामन जो नित्य संजा करने वाले हैं तरपन भागवत जी का बाठ जिनके द्वारा हो रहा ह और यह ऐसा कुछ करने के लिए स्वभाग प्रात हो रहा है तो अपनों को भी प्रेणा दे दीजीगा ऐसा ऐसा महराज ने एनाउंस कर दिया है जिसमें चूकना मत रोज तो मैं थाली थाली चिलाओंगा नहीं तस आज का ही काम है तो उसमें आप सहयोगी बन जाईए आंस वरतनों की बड़ी महिमा है अभियाठ कता कि आरंब में मैंने बोला भी है तो इसमें पांसो पचास वर जमा करके तो साड़े बारे सुर रुप्याप मेरे तो फ़ोटो भी आ गई है लेकिन साम को कल सुबह आप देखी लोगे जिसमें ये देवता भोजन करेंगे इससे आ सुन पारे साड़े साथ वजे रोजाना यहां पर पित्रों की आर्थी होगी कल भी हुई है सुबह भी होती है पूजा के समय में लेकिन साम को भी वड़ी अदूत पूरे पांडाल में सभी ब्रहमड और भक्तों के हाथ में सुद्ध देशी घी के दिये होंगे आर्थी के स यह पेत्रों की आर्थी के लिए आजाइए यह डिलिके कॉछ जनके पाश ठीक से बड़ी आसी विवस्ता है वो इन पंच बरतनों में पाँच हजार और ग्यारे हजार रुपे का भी सहुप कर सकते हैं उतने में जितना भी पाँच बरतन आएगा उतना आपके खाते में डाल दिया जाएगा उतने पुण्ड के भागिदार आप बन जाएगा जहां तक मेरी आबाद जा रही है आप स्री गयाजी में आएएं कहीं भी आप रुके हैं उसकार्कर्म में आई हों चाय किसी दूसरे कार्कर्म में आई हों। दुपर का भोजन, शुबे का नासता, साम का भोजन, नास्ते में फल्यारी मिलेगा न नहीं मिलेगा। क्योंकि रसोई को जूंठा नहीं किया जाएगा अन पहले यहां ब्रहंबडों को ही प्रशाद में स्राध्ध कर्म पूरा हो जाएगा उसके बाद ही सब को अन की भंडारी की विवस्ता हैं को आप कहीं भी रुके हैं चाहे सायुजन में आई हो चाहे बैसे गयाजी आई हो पूरे दिन प्रशाद सुबह का नास्ता दुपेर का प्रशाद भोजन और आत्री की बयारू यहीं कीजिए आप जीमेंगे हमें बहुत मलूप लगेगा हमें बड़ा अच्छा लगेगा हमे जीम रहे हैं तो पेट हमारा ही भर रहा है इसमें कोई भी बनावटी बात नहीं है अच्छा लगेगा बड़िया लगेगा और भी आपके साथ जोगी आए हैं उनको भी बोल दीजे टीवी पर भी हमें सुनने वाले जोगी लोगें होटलों पर पवित्रतों मिलता नहीं आ पूजा के लिए आए हैं और आहार भी उसमें ठीक ठागना हो साब के लिए रस्वई की विवस्ता है चाका चक भूजन पाईए और देल खोल करके ऐसा नुष्ठान के सहयोगी भी बनिए मेरे साथ रामाण के एक चौपाई भी बोलिए रामाण के चौपाई तो ऐसे समझ ये धर भाई तेह धरी करिया ही फलभाई भजलेगा वे सब आए तेह धरी करिया ही फलभाई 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 तेह धर त्रीकर यही फनभाई भजी आई रामे सबें कावें पिहाई त्रीकर यही फनभाई भजी आई रामे सबें कावें पिहाई स्री रावी जय रावी जय जय राव स्री रावी जय जय धार स्री रावी जय जय भाद में दिया ध्यान सरवत्तम होता है लेकि एकाद सी के दणाप अन्य नहीं झा सकते लेकिन एकाद सी के दिन अन्य दान की वड़ी महिमा है ऐसा वेदों में वड़न है कहा गया है कि उनके संपून अपराद समात हो जाते हैं एकादशी का स्राद करते हैं एकादशी के दिन धिया वो दान्ग पुन्य करते हैं उन्हें परमेश्वर की प्राप्ति होती है अब रही द्वादसी द्वादसी में क्या होता है द्वादस्याम राष्ट लाबं तू जयामा हुर्वसुनिच प्रजानाम बुद्धि पसुनमेदाम स्वातांत्रम पुष्टमुत्तमम धीर आयू ए सोर्यम अहा कमाल की बात है क्या लिखा हुआ है वर्डन की आयद द्वादसी तिथी को स्राद करने पर राष्ट की उन्नती होती है आप अपने परवार की उन्नती तो चाहते ही हैं लेकिन देश की उन्नती चाहिए मुझे आप पूचहें तो मुझे 16 दिन के स्रादमे सबसे ज़्यादा अपनी तरप आखसत करने वाला स्राद takiego स्यादध करणे क्यों कि द्वादसी का स्राद करने से देश की तरक्की होती देश की तरक्की में सेना की मृत्त्यु नहीं होती दुश्मन उसके उपर वार नहीं कर सकता देश के उपर आपते नहीं आ सकते भूकम्प नहीं आ सकता बंब विश्पोठक जैसी है और दुश्मन के प्रहार से ये सुरक्षा मिलती है ये द्वादसी का स्राद्ध है मैं तो कहूँगा कि आपके घर में किसी भी पुर्खे की तिथी ना पड़े द्वादसी को आप राष्ट के लिए देश के लिए साब द्वादसी का स्राद्ध जरूर कीजिए और हर वर्स कीजिए ये बातें अपनी बभूँओं को भी बोलिए भले ही आप गया जी में तरपन बगरा सब पिंडदान सब करके आगए हो तेकना आप ये कोरे कागज पर लिख लेना कि द्वादसी को स्राज हम राष्ट के लिए जरूर करेंगे राष्टी नहीं रहेगा तो हम का रहेंगे देखो वंगला देश की क्या हालात हो गई है और एक देश है कौन सा है वो कई सालों से तीन चार साल से मुसमें युद्ध ही चल रहा है अभी युद्ध ही सांत नहीं है अब देश का नाम आपको पता होगा यूकरेने क्या है यूकरेन तो देश सुरक्षत रहे देश में रहने वाले लोग सुरक्षत रहे हैं देश को गती मिले देखो इस लोग बोल करके बात कर रहा हूं इन बातों को हलके में मत लीजे धीले में मत लीजे कताएं टाइम पास करने के लिए नहीं है एक बड़िया सा जीवन जीने के लिए कताएं आप 40, 50, 60, 70 के हो गई होंगे लेकिन जो मैं व्यास वीट से जिस श्लोका व्याखान कर रहा हूँ आपने नहीं सुना होगा दुट द्वादसी के इसराद की इतनी बड़ी महिम है द्वादसी का इसराद क्या देगा द्वादसी का जो स्राद है और देश की धरती को जमीन को ये स्राद है वो बंजर नहीं रहने देता यानि किसानों के लिए इसके दो स्राद के इसके दो बड़े प्रवाद दिखते हैं एक तो धरती उपजाव होती है धरती मेंसे अन बहुत पैदा होगा राष्ट सुरक्षत रहेगा सेना के प्राण सुरक्षत रहेगे एक स्राद के करने से तने बड़े बाईगे राष्ट को गती मिलेगी और हम लोग तो राष्ट के पुजारी है मुझे ध्यान भी न रहे तो भी आगे एक वार मझे और याद दिला देना जैसे द्वादसी निजदीक आवे एक बात मैं आपको और बोलूगा किसीने मुझे आज पूछा है महाराज जी हम तो पहली पोथी में बेठी नहीं पाए लगता है पहली पोथी का प्रभाव जादा है दूसरी पोथी का कम है मैंने का कथा कहने वाला वही कौसिक महाराज पांडाल वही गया जी वही काल चक्र मेदान वही ब्यास पीट भी वही तो आपके अबरहम मड़ भी ये 24 तारीकों फिरी हो जाएंगे 25 से फिर हुआ ही आपने ऐसे कैसे विचार कर लिया कि बाग में के 7-8 दिन में जो पोथी होगी वो कमजोर है कमजोर क्यों होगी देखो इसमें 9 मीं पड़ेगी इसमें 10 मीं पड़ेगी एकाथशी पड़ेगी जित बाथशी का वर्डन कर रहा हुँ वो भी सेकंड पोथी में पड़ेगी इसमें अकाल मुत्तू से किसी की मौत हो जाए या आत्मत्या करके मर जाए तो उसके उदार आत्मकल्यान के लिए चतुर्दसी भी उसी में पढ़ेगी समय से पहले समय से पहले किसी की मृत्तु हो गई या दुनिया छोड़ करके चले गए उनके लिए चतुर्दसी पढ़ेगी और सर से कितनी बड़ी वाद एक अमाबस जाभी किसी में दूसरी वाली पोथी में पड़ेगी तो आपने ऐसा कैसे बोल दिया हम पहले में चूप गए और अब लास्ट वाले में तो फिर उसका फल कम होगा कि फल फुलों के चकर में मत रहा करो अच्छे कर्म के चकर में रहा करो भगवान कहते हैं कर्म तू कर फल मेरे उपर छोड़ दे तेरे भंडार भरने की जिम्मेवारी मेरी है गीता में भगवान बोले कर्म करने में सोतंतर रहो फल छोड़ो भगवान के उपर हम तो भगवान से कोई फली ही नहीं मांगते तो अगर रामान के कथा याद है जब भवान चत्रकुट पहुँचे तो ये सुद कोल किरातन पाई बनके बनवासी लोगों को समाचार मिला वो सिगरे रामजी सको मिलने को दरसन करने को गए जब रामजी के पासे जाने लगे तो प्रभु सी रामजी सब को फल देने लगे गरीब बनवासी लोग रोपड़े कहने लगे है प्रभु हम गरीब है लेकिन इतना जरूर हम जानते हैं कि हमें आप से फल नहीं लेना चाहिए कहा क्यों जो भी लोग आए वो सब फल लेके गए है तब जब आद दिया उन भोले भाले लोगों ने का प्रभु ये फल बेके हमें बेका उमत हमें फल नहीं चाहिए हमें फल देने वाला राम चाहिए जब आप ही हमारे पास में रहेंगे तो बस्तु कहां रह जाएगे किये गए सदकर्म का फल भगवान को मांग लीजे जैसे केवट अपनी नाव में भगवान को बिठाना चाहता है उत्राई में चुवन्नी भी नहीं लेना चाहता कोई धन नहीं लेना चाहता हिले की नाव में भगवान को विठाइए किसी में आनन्द हो जाएगा अब कर्चुनात चाहिए मोरे अब कर्चुनात थे थे नची यह होरे दिन दे दयान दे तो नहीं कोरे अब कर्चुनात थे नची यह होरे दिन दयान दे तो नहीं कोरे परमात्मा को प्रात्रा करके गई अब हमें कुछ नहीं चाहिए बस आप यह कह दो बेटा बिटिया तुम मेरे हो हम तो बस इसी में आनन्द उत्माद आप इन ग्रंधों से कताएं सुनवें आनन्द भर देने वाली कताएं के स्राद्द की महिमा जिंदगी की अंतन स्वास्त अक्रवी भूलना मत ऐसी मेरी वहने जिनका स्वाग देश की रक्षा में लगाए जिनकी होली दिवाली वहीं होती है यह द्वादसी का स्राद्द है उनकी आयू बढ़ाने के लिए राष्ट का खजाना बढ़ाने के लिए राष्ट की उन्नती के लिए किसानों की अनकी पैदावार के लिए पकीवी फसल पर कोला न पड़े उनकी फसल नश्ट न हो उस देश की बड़ी ग्रोथ बढ़ती है जिस देश में अनांट बहुत प्रदा होता है भारत करसी प्रदान देश है जितनी बड़ियां सबजियां भारत में उगाई जाती है किसी दूसरे देश में नहीं यह तो बड़े लोगों को लगता है कि हम अमेरिका के अंगूर खाएंगे तो लोग हमें बहुत बड़ा समझेंगे मैंने विदेश के फलों को विदेश जाकर के देखा मेरी जनमस्ट मी पढ़ गई कौन सी जगे में था मैं जापान की तरफ था दोजार चे की बात है और मेरी जनमस्ट मी पढ़ गई मेरा अवरत था तो कोई सज्जन मेरे लिए फल लेके आए सेव लेके आए मेरे पास कोई जैपुर से फैमिली उनके पुर्खे पहले गए होंगे तो मेरे पास ही बैठे हुए थे नो ने का महराज जी ये सेव आपके लाइक नहीं है मैंने का क्यों फल में आता है सेव तो ठीक है ये कोई प्याज थोड़े ही है नो ने का ये फल ये सेव खाने के लाइक नहीं है क्योंकि इसके उपर फिस का ओइल यानि इसमें मचली का तेल लगाया गया है मैंने नहीं कहा है धन्य है अपना देश जहां की खुस्वू बड़ी अदूत है भारत में तो जनम ले लेना ही एक बहुत बड़े पुन्य की बाद भागवाज जी मैं का अहो अमी शाम के मकान सो भारती लोगों ने कितना पुन्य किया है कि ऐसी धरा पर उनका जनम हुआ है जहां उन्हें सदकर्म करने का फल प्रात हो रहा है सो लेदन स्राद्धों करने का सववाग भारत को ही प्राप्त है और किसी को ने यहां तो सौमती मावस्या नहाने का सववाग भारत वासी लोगों को ही है आप कहोगे इससे भारत को मिला गया अरे दुनिया में सूर्ष सबसे पहले भारत में निकलता है गंगा भारत में बैती है क्यों नहीं मिला इस सब का भगवान के जितने अवतार हुए वो सब भारत में हुए है तो क्या हम भागे साली नहीं है बहुत भागे साली है द्वादसी का जो श्राद है तो राष्ट को लाव देता है देश का कर्जा उतरता है श्राद धकी इदनी बड़ी में इसे जो आपको मिलेगा वो तो मिलेगा ही तेकन सबसे बड़ी बात है द्वादसी के स्रादसे राष्ट का हित होगा देश में युद्ध नहीं होगे आपनाएं नहीं आएं देश सुरक्षत रहेगा एक द्वादसी का स्राद द्वादसी को ब्राह्मध झाने का इतना बड़ा आसरम बड़ा भागे साली है हर महिने में दोनों द्वाथि को एक अद्वाथि के बाद कुछ तो श्वन आस्रम में ब्राह्मध का देवि बंढाराच अग्योग बड़े भागे साली है जिनके तरफ से चलता है तो आप भी जरूर यह कीजिएगा प्रजाम बुद्धिम पसुन मेदाम स्वात आंत्रम पुष्ट मुत्तमाम और क्या लिखा है यह तो थी इतनी अद्वत है यह अन्न की प्राप्ति कराती है अब रही त्रोधसी त्रोधसी का स्राद करने से प्रजा बढ़ती है बुद्ध भारी नहीं फेलती सोतंत्रता जूटे दोस में कोई जेल में लग गया है तो उसको जेल खाने से मुक्ति मिल जाती है लोग दीरगायू की उम्र एस्वर्य प्राप्ति यह होती है यह इसकी बहुत बढ़ी महिमा है इत्रोदसी की महिमा है अब ठीक से सुन लो चतुरदसी चतोदसी जिक्या महिमा ही लिखाए बहुत ध्यान से सुनिभा दिने निया है यदी किसी की सस्त्रेण हत्यार से मृत्त कुई है उसके लिए तिथी कौनसी भी पड़े मेरी बात मनलो इसमें मेरा कोई स्वार्थ नहीं है यदी मरा हुआ जीव असंतुष्ट है पूरे घर के बेल बन जाएंगे तरक्की नहीं होगी इवा उस घर में परिशान रहेगा इस तरियां परिशान होगी यहां तक बंस ब्रदी भी रुख जाएगी काम चलेगा नहीं रुकावटें आ जाएंगी यदी किसी की इस इस्तती में मरत्व हुई है और वो त्रप्त नहीं है मैं इस लोग बोड़ रहा हूँ देखा यवा नश्मर्ता यस्या ग्रही यदी जिस घर में किसी युवा जवान की मौत हुई है और हमारे ग्रंतों में 60 वर्स से पहले किसी की मृत्व ही तो उसको युवा माना गया भलेई वो आपकी द्रश्टी में 25-35 साल में युवा है लेकिन गरुन पुरान की अंदरगत हमारे धार्मिक महा बिज्ञान में चैन नहीं है 60 वर्स से पहले यदी किसी की मृत्व ही है तो उसको अप मृत्व का गया छोटी ही उम्र उसको कही गया और उससे और पहले के द्वापुर्त रिता सत्योग में तो सो साल जीने की बागते ही गई थी का गया था गधरती पर आया है तो सदम आयू सो साल जी करके जाए पिकन कल युग में उम्र कम है तो भी कल युग में 60 वर्स से पहले तो मृत्व न हो यदी ऐसा हुआ है तो क्या लिका युवान शाम्रता यस्यग रही तेसां प्रदा बही उस घर के लोगों को चाहिए जिसके घर में युवाओं की मृत्त हुई है सस्त्रेन तू हता सस्त्र से हुई है एक्सिडेंट में हुई है और असाद बीमारियों से कैंसर हाट अटेक ये सब असाद बीमारी आई है इन बीमारियों से यदी किसी की मृत्त हुई एक्सिडेंट में मृत हुई पानी में डूब करके मृत्त हुई सस्त्र से मृत्त हुई बीमारी से मृत्त हुगई तो तेसां दद्या चतर दसिम उनके उद्धार के लिए उनकी सांती के लिए उनके कल्यान के लिए स्राध्ध में चत्र दसी का स्राध्ध बहुत अधूत है मालनो मेरी बात कान की डबोलियां खोल के वास उनलो कोई नहीं सुनाएगा इस तुमें बात है सुनाई हो तो वीडियो वेज़ देना मुझे आप सब आनन्द में रहे हैं हमारा आनन्द ही है हम तो जो भी कुछ कर रहे हैं वो सब आपके आनन्द के लिए आप आनन्द तो मगन है तो हम तो अपने आप ही आनन्द में आप सुख में होंगे तो ही तीत यात्रा होगी दान पुणने होगा आप सुख में होगे उदर घर में बच्छे परेशान है और तुम थैला लेकर बिंदाबन चल पुड़ो पहले तो जाने का मनी नहीं होगा और चले भी जाएंगे तो अगल लोग पता नहीं क्या क्या बोलेंगे बच्छे इतने दुखी है उसको चैन नहीं थैला लेकर चल पड़ती है बिंदाबन बच्छे खुस हों खूँ तो भजन में भी बड़ा मन लगता है तीत यात्रा में भी भारी मन लगता है मैं तो निवेदन करूंगा भीया जैसे पंचमी का स्राद करने से गरीवी नहीं बड़ती और चोदेश का स्राद करने से आयू कम नहीं होती यह इतना बड़ा प्रफावेश उम्र कम नहीं होती इसको तो यह समयलो के दूसरा कोई महामृतुम्जे जबका अनुष्ठान है उम्र को बढ़ाने के लिए तराणों की स्रक्षा के लिए और जिनकी दूसरे पहले चले गए हैं उनके घर के लोगों का ये दाइत तो ये धर्म है उनके लिए वो चोदेश का स्राद जरूर करें ब्रहमण को जिमाएं ब्रहमण को बोलाएं नहीं तो बहुत बड़ी बात तो एक वस दिन 24 ब्राम्मद जिमाओं यम्राइण के चोदे रूप और जिस्वें रूप से किसी को तरशत करें शांत हो जाएगा अरे भाईया जैसे नवरात्रा में कम से कम नो खन्या भागवत जी के भंडारे में कम से कम द्वादस ब्रामन ज्यादा कितने भी हो जाए उसी प्रकार से यदि कोई आत्म हत्या करके मृत्तु को प्रात्त हुआ है आत्म हत्या उसके हुई है पानी में डूब कर आग में जल कर और उसने अपने आप जो हत्या कर डाली है जहां भी आपका मन करे हुआ आचाए ग्याजी में अपने घर जहां आपका मन हुआ वहां चौदेस वाले दिन चौदे ब्रहमबट उसके निमत जमा दीजिए चौदे की विवस्ता नहीं हो तो कम से कम एक ब्रहमबट चौदेस को स्राद पक्ष में उसके निमत जरूर जमाना ये एक तो उनके लिए है जिनके आँ सब सुरक्षता किसी के छोटे समय में मौत नहीं हुई युवा समय में मौत नहीं एक तो ये उन सब के लिए है लेकिन जो आत्मत्या करके मृत्तो को प्रात हुआ है वसके लिए ये अमराड के चौदेस स्वरूपों में मैं एक दिन निवेदन गरूँगा ये अमराड के चौदेस नाम कौन-कौन से हम आवस्या के दिन इसलिए चौदेस दिये जलाने की बात कहीं गया ये मैंने पूर में कभी बोला है तो उनके लिए चौदेस ब्रहंबड चौदेस को जमा दिये जावे तो जीव को भी सांती मिर जाए तो अज्ञान में ना समझी में मोत को प्रात्त हो गया उस के घर के लोग भी बड़े परिशान है वो भी जंगलों में बन में भटक राय ये बहुए भग परिशान है भन नहें परमात्मा का बनाया गया ए धामस्री गया जी इसकी महिमा का मैं पर्डं करूंगा यहां के ब्रह cobraनों की कितनी बड़ी महिमा है बाहर के ब्राह्मणों से तरपन भागबत जी का पाठ ये सब कुछ होता है फल दाई है लेकन पिंडदान गया जी के ब्राह्मण से ही होता है कभी आप अपने हां से ब्राह्मण लेकर के आए पिंडदान कराने के लिए गया छेत्रके बाहर के ब्रहम्मड के द्वारा यहाँ पिंडदान नहीं लगता है ऐसा वायु पुरान के अंतरकत लिखाई बरढ़न है इस पष्टफ़ जो पिंडदान है उसके लिए गया छेत्रका ही ब्रहम्मड चाईए इनको बरढ़न मिला पूरी दुनिया को तरपन करने की जरुप पड़ती है लेकिन जो गयाजी में ही पैदा हुआ है वसके तो पुर्खें अपने आप ही तरफ्त होते हैं उन्हें तो तरपन इत्यादी करने की जरुप नहीं पड़ती वरदान मिला है इस धर्थी को कि धर्थी पर रहने वाले लोगों को ऐसा बढ़े बायू पुरान में सबसे ज़्यादा कथा श्री गयाजी की कथा कही गई है इसमें मैंने पुरु में भी आपको सुनाई है और इस वार भी 2024 में भी में आपको सुना रहा हूं कुछ गरुन पुरान की बातें कहूंगा बायू पुरान की बातें कहूंगा और भागवत तो आपको सुनाओंगा भागवत तो पूरे वर्स वर आप सुनते ही रहते हैं लेकन गया जी की भागवत की महिमा है इसलिए हम स्री गया जी में हर वर्स आपको आपके पूर वजों को कथा हम सुनाते हैं हमने सभी के पुरुकों का आवान किया है और आप से भी बड़िया तरह से वह सुन रहे हैं